राम राम जी। भाई आपके बहुत सारे सवाल थे सीईटी लिंक के बारे में। आज हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के माननीय चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने इंटरव्यू दिया है दीवान सर को, और उसमें जो जो बात कही है बहुत सारी बेनिफिशियल चीजें हैं। दीवान सर का बहुत बहुत धन्यवाद। देखो के के पूछा गया था, के के बताया गया, सारा सौदा क्लियर कर दूंगा और इस वीडियो में। देखो भाई, ठीक है, सबसे पहले लिखाई भाई मेरी को नहीं मंजीत सर की है, इतनी बढ़िया लिखाई। लीजो मैथ यूट्यूब चैनल मैथ पढ़ने खाता सब्सक्राइब कर लियो। उन्होंने कहा मंजीत सर बोले आप बालक मान देखो नहीं आपकी जी। देखो भाई क्या है, इनकम सर्टिफिकेट 10 जुलाई से पहले का नहीं है तो क्या करें? यानी जो भाई जिसने एक लाख अस्सी हजार तक कम इनकम है, इनकम सर्टिफिकेट मांगा था, वो भी 10 जुलाई तक पहले का ही, उसका क्या इलाज होगा? इस बारे में चेयरमैन साहब ने कहा कि एक या दो दिन में एक नोटिस आओगा, उसके बारे में बच्चे से सेल्फ डिक्लेरेशन मांग लेंगे, भाई मेरी इनकम एक लाख अस्सी हजार से कम है, खुद साइन करके भरा जाओगा वो, ठीक है। तो एक दो दिन का वेट कर लियो भरने से पहले भाई, यानी खुद साइन करो सेल्फ डिक्लेरेशन के फॉर्म पहले जो कर नो जॉब वाला मांगा कर दे, वो मामला जो है नुका नु सेल्फ डिक्लेरेशन चल जाओगे उसमें, ठीक है। दूसरा सवाल के पूछा गया था भाई नो जॉब सर्टिफिकेट पर 10 जुलाई 2022 के साइन तहसीलदार कैसे करेगा? भाई नो जॉब का सर्टिफिकेट मांग रखा है, वो भी 10 जुलाई तो पहले का, आज बनवान जाओगे तो तहसीलदार साइन कौन करे? इस बारे में चेयरमैन साहब ने कहा यो भी सेल्फ डिक्लेरेशन वाला चल जाओगा, सेल्फ डिक्लेरेशन इसके बारे में जो है इन दनवा में सेल्फ डिक्लेरेशन मांगा जाओगा, चल जाओगा, ठीक है। अगर परिवार में 10 जुलाई 2022 के बाद जॉब लगी है तो अब क्या करें? भाई देखो इस बारे में मैंने भी सुबह वाली वीडियो में बताया था भाई 10 जुलाई के बाद आज चेयरमैन साहब ने कहा सारा कुणबा नौकरी पर लग गया, खुद भी लग रहा हो, चाहे 10 जुलाई तक पहली नौकरी नहीं होनी चाहिए, 10 के बाद बाद चाहे 11 जुलाई ने खुद लग गया हो, कोई दिक्कत नहीं है, 10 जुलाई ने अगर नौकरी नहीं होनी चाहिए, उससे पहले की बात है यार, ठीक है। अगर परिवार में जॉब है, माँ बाप की जॉब और फैमिली आईडी न्यारी बनवाने पर भाई क्या होगा? चेयरमैन साहब ने इस बारे में सख्त तरीके से कहा, पहला चैलेंज देता हूं बच्चों को, कोई इस मामले में अड़वैद करके दिखाओ, बोले फिर हमने कष्ट होगा भाई अड़वैद होगी तो, इसलिए कोई भी फेक आईडी मतलब इसके माँ बाबू जॉब लग रहे हैं या भाई उसका अनमेरिड है, क्योंकि फैमिली में अनमेरिड भाई को काउंट कराया गया है, मैरिड भाई को अलग दिखा दिया गया है। यानी मेरा कहने का मतलब कि 2 नंबर का तरीका था, बोले 5 नंबर जो लेगा एक बार लेकर दिखाई दो भाई, यानी पूरी जानकारी होगी उसके बारे में सीआईडी जांच बैठेगी, तो इसलिए ऐसा कोई भी काम ना करे। कदे सोचो फैमिली आईडी न्यारी बनवा लिया, माँ बाबू तो न्यारी नंबर ले लिया, ऐसा संभव नहीं है। क्या लिंक पर भाई फार्म भर दिया, फार्म भरने के बाद दोबारा क्या एडिट का ऑप्शन मिल सकेगा? बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही बहुत सारी, भाई साफ मना कर दिया टोटली कि एक बार अगर आपने सबमिट कर दिया उसके बाद आप 1% भी चांस नहीं कि आप उसको दुरुस्त कर सकें, तो भाई देख के सोच समझ के कैफेड़ा बना भरवाइयो, खुद भरियो इस मामले में, ठीक है। इसके बाद भाई फार्म भरने के बाद पीपीपी में इनकम में बदलाव होने पर, यानी जिस टाइम पर फार्म भरा था या फिर 10 जुलाई ना तो भाई इनकम एक लाख अस्सी हजार तक कम थी, आज इनकम फालतू रही, ईब क्या होगा? इसमें चेयरमैन साहब ने स्पष्ट तरीके से बताया है कि भाई एक लाख अस्सी हजार इनकम यानी 10 जुलाई 2022 तक जो इनकम थी वो इनकम काउंट होगी। आज आपकी चाहे 50 लाख रुपये होगी, कोई फर्क नहीं पड़ता। 10 जुलाई 2022 तक पहली आपकी जो इनकम जो है वो एक लाख अस्सी हजार तक कम होनी चाहिए बस, तब अपना नंबर मिल जाएंगे, ठीक है।
इसके बाद क्या कहो, अगर नाम है, फादर नेम में, डेट ऑफ बर्थ में अगर कोई बदलाव करवाना है तो इसके लिए चेयरमैन साहब ने एक बात कही है कि बदलाव जो है आगे एक फार्म मिलेगा, उस दोबारा फिर होगा, यानी ई उसकी जरूरत नहीं है, बाद में एक फार्म देंगे, उसके अंदर जो है अपना बदलाव हो सकेगा। अगली बात चेयरमैन साहब ने एक और कही है कि भाई किसी ने भी अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऐड करवानी है, भाई किसी ने बीए करवानी, किसी ने और एंड बैंड कुछ भी ऐड करवाना को डिप्लोमा, ये भी उसकी जरूरत नहीं है। जब आगे सीईटी सेकंड पेपर का notification आओगा, उस सेकंड पेपर के notification के अंदर के है आपसे मांग लिया जाओगा कि भाई आपका जो जो आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन ऐड करनी है वो ऐड कर दो, ठीक है, तो बाद में ऐड कर सकोगे। हरियाणा ग्रुप डी का रिकॉर्डेड बैच चार सौ उनचास रुपया में, फायरमैन का मांगो थे भाई, फायरमैन कम ड्राइवर का यो है डेढ़ सौ घंटे की क्लास रहोगी, लीसो टेन कूपन कोड यूज कर लियो, ठीक है, छियानवे जीरो निन्यानवे सत्तर हजार इसका अपना वो है मोबाइल नंबर है, कोई बात पूछनी हो तो पूछ सको। देखो अच्छा भाई ईडब्ल्यूएस वाले आ जाओ भाई, ट्रिपल पी में ईडब्ल्यूएस का जिक्र नहीं है, वो क्या करें, क्योंकि जो है ईडब्ल्यूएस वाले जो है सारे के सारे किस में काउंट हो रहे हैं, जनरल कैटेगरी में काउंट हो रहे हैं, वो बंदे क्या करें। देखो भाई इस बारे में स्पष्ट तौर पर क्या है, वो अपना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट अपलोड कर दें, ठीक है, वो अपलोड अपलोड कर दें, उसके बाद उनको ईडब्ल्यूएस में ही काउंट करा जाएगा, तो उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है। बीसीए बीसीबी वाले जो युवा जो हैं, जो क्रीमी लेयर के से बाहर है, यानी जिनकी इनकम भाई आठ लाख बिरान छह लाख है, उसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया भाई जो दावा करेगा वो ही दावा माना जाएगा, अगर गलत दावा करते हैं बीसीए बीसीबी वाले तो बाद में उनके खिलाफ भी एक्शन लेने का काम किया जाएगा, ठीक है। अच्छा भाई सीईटी पास होने पर बंदा कितनी जॉब ले सकता है? देखो भाई लाइनमैन का रिकॉर्डेड बैच सिर्फ पांच सौ निन्यानवे रुपया के अंदर है, लीसो टेन कूपन कोड लगाओगे दस परसेंट छूट मिल जाओगी। पास होने पर बंदा कितनी जॉब ले सकता है? जेई सिविल का बैच टॉप के टीचर है, उत्तराखंड के टीचर हैं, आईआईटी रुड़की से पढ़े हुए मास्टर हैं भाई, सिविल वाला बता दियो सर ना, टॉप का सबसे कम फीस में हरियाणा में बैच आपने मिलेगा। भाई सीईटी पास होने पर एक चीज ध्यान रखना, एक बंदा एक बार ही जॉब ले सकता है, बार बार उसने जो है नौकरी को नहीं मिले, एक जॉब ले सकता हो, ठीक है। ये सवाल थे, और भी कोई सवाल हो तो आपके बता दियो, चेयरमैन साहब से आप फोन पर पूछ लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। लीसो ऐप सबने डाउनलोड करना, हरियाणा प्रदेश का सबसे सस्ता विश्वसनीय जेन्युइन एजुकेशन देने वाला ऐप। अगर आप मेरे ऊपर विश्वास करो, हरियाणा के किसी भी आप फील्ड की जॉब की तैयारी कर रहे हो तो जरूर एक बार लीसो ऐप को आजमाइएगा, कोई कमी हो तो मेरे मां क्या कह दियो। जय हिंद, भारत माता की जय।